कोविड मामारी के दौरान देश के अधिकांस बागों में को बुरी तरह से प्रभावित किया है लोहों के असमय मोत हुई है कारोबार बंद हुए है परिवारों के जो कमाऊ सदे से थे उनको गवाया है तो प्राइवेट होस्पिटल्स में बाद दे होकर इलाज कराने के लि खतम हो चुकी हैं और वो कर्ज में डूब गए हैं ऐसी प्रस्तिती में संकट की घड़ी में बारत सरकार के द्वारा मोधी सरकार के द्वारा केवल पचास जार रुपया प्रतेक मृतिक परिवार को दिये जाने का निरने ये पूनत या गलत है और अप प्रयाब्त है वास लगा कर ही लाखो करोड रुपया इससे वसूल किया है तो धन्राशी का कोई संकट नहीं है देश के प्राप्त आकड़ों के अनुसार चार लाख सतर हजार एक सो पंद्रा लोगों की मिर्तु कोविड से हुई है और ये धन्राशी ये संक्या और भी काफी अधीक है गुज जरात को एक बहुत ही अच्छा प्रदेश माना जाता है वहाँ पर सरकारी आकड़े का नुसार दस दस जार लोगों की मौत हुई है कोविड से लेकिन घर घर सर्वे कराने के बाद ये पाया गया कि वो संक्या दस जार नहीं है बलके तीन लाख है इसी तरह के सर्वे अन्य प्रदेश में भी होना चाहिए और इस सख्चगा की जानकारे होने चाहिए वह इसलिए इस पर हमारी मांग है कि निवीड से मरने वालों की संक्या सही संक्या दी जाए और यह भी बांग यह प्रतेखवisen के परवार जनों को कम से कम 4 लाख की दन्रासिं अवश्य दी जाए मुहावजे के रूप में थन्दवाए